बंदे देव उमापतिम् सुरगुरुम् बंदे जगतकारडं। बंदे पन्नग भूषणं मिर्गधरं। बंदे पशोनांपतिम् बंदे सुरियस सांक पन्हिनयनं। बंदे मुकंदाप्रियं। बंदे भक्त जना स्रयंच परदं। बंदे सिवं संकरं। जय संभो जय भोले नाथ पसुपति। जय गाउरे सिवं संकरं। गर्छु बंदन पाउम परेर भगवान। लेवु मलाई सारण। ए विश्वनात जगतका पिता पसुपति। युटा पिन्ति मगार दचु। जीवन भर हजुर कई प्रचार गरेरा मरण पाउम भंदसु। जीवन भर हजुर कई प्रचार गरेरा मरण पाउम भंदसु। जैवेले श्री पशुपतिनात भगवान को जैन। समाधर्नी अस्तरदालू भक्त जनरू पवित्र स्नावड मास। स्नावड मास को युँ पवित्र दीनरूमा हमेरू शिवा महापुनाण को दिप्यभव्यक थाहरू बाबा पशुपतिनात को प्रांगरवाट रोड लाइस। उन्हें दया का खानी करुणा का खानी उन्हें प्रमात्मा जर्ष्मा समग्र सनशार को पति स्थितीर विड़ाई कारण जो होंच जो बाट योग्षार संसार शलेकोच जो हिमालय पुत्री जगदंबिका भगवती पारवती उमाका पति होंच जो तत्तोक ज्याता होंच जो मायाको आस्त्रवयमा रणु वयपनित्यस्वंद यथार्त रुपमा ताडा होंच जसको शुरूपको चिंतन गरना संभवत शाईना जो बोद शुरूप तथा निर्विवकार होंच जो निराकार भैरब बने भक्तलाई शाकार जस्ति गरेरब आयर जें जिन्नको रूपमा जें अश्रवात परतान जें भक्तocar भक्तलाई निर्वकार जस्ति गडुप शुरू-टीक कि निजो का दिनुशंब मा शिवा महा पुनाड है को विद्ध्यक्य स्मिता लिष्य को विश्यइन चारचार लुए है कि अब आजे बाट कि दोस्त्र भाग सुरु गर्द है शिमत स्ञार जलाइ प्रमात्मा भागवान शिवाजी को ध्यानमना अगर्दै कथामा प्रवेश्गरूम भागवान शिवाजी को विश्वाजी मा किवनी को शत्रन्दा करे बेदव्याश्वन शिवाम्तं परकृते रनादिं प्रशांतमेकं पुरुषतमं ही सुमायया कृष्णमिदं ही स्रिष्वाज नभो बदंतर वहिरास्थितोयं मा सभावाईले उहां अनादे सांत शरो पुर्षतम भगवान शिवाग बंदना गर्दाशू प्रजवाफनों मायाले यो समग्र विश्व को श्रिष्टी गरेर आकास जसरी यसरी इसको भित्रर वाईर व्याप्तर अनुभैको शा जसरी खलां चुम्बक परते आक्रशित भगवान शिवाईले यो समसार को श्रिष्टी गर्ने बिदी बताउनों भईको शा जो अत्यनते गोपनिया अने गारेजने जसको शुरूप धेरै गोपनिया शा उहां भगवान शिवापो ज्यादे भक्ति भावलेमा बंदनाना गर्दाशू जगत अपितरम संभू जग तो मातरम शिवाम तक पुत्रेंच अगना गणा अधीशं नत्वय तद बरन यामने यो समगर जगत का पिता भगवान शिवा माता पार्वती तथा उहारू का पूत्र गणिशलाई नमस्कार शा बारंबार अबमात पाजरोडलाई शिवा महापुराण का दिर्द्वे कथ पारोड बेर्याके कोशिव भनेरा त्यता धन्नाखरीमा बेद्व्यास्ति भन्नाच एक दा मुनया सर्वे नईमिसा रन्य भासिन पर प्रक्षु बरया भक्या शित्म ते शोनका दया प्राचिन काल का एक्षमय को पुड़ा हो तेस समय मा नईमिसा रन्यमा बस्वास गर् रिषीहरूले अत्यांते ज्यादाइ भक्यवावले शुता समक्षाह्म शिग्ज्यासा राख्मे शिल्सिलामा बने शिभरे हे शुता है आमिले विद्देस्चर समीताको जून साध्य सादन खन्यानाम् सभाईको ज्यादे कल्ञार दायेक उत्तम कथा सुनेओं विद्दे ये धर्मात्मा हिस्सुता अब हमिलाई भगवान शीद सदासिव भगवान संकर को अत्यनते उत्तम कथा हमिलाई अब हजर ले शुने रोन वह कुछा तपाई को मुखवेटा ज्यान रुपी अमरीत गंगा हमिले प्यून पाई रखे का सो तेई भगवान फेरी पेनी के जिग्याश रागशुन हे बिदव्यास का किर्पा प्राप्त गरेका शुत महाराज अब तिमीले नजाने को तक्याइपिन छाई ना गोत बर्तमान भगुष्य सबई जान्दाशो गुर्व व्यास को किर्पाले गरवदा खिरे शमगर जिवनले सार्थक मनाय का साउव ज्यानले वरुप्रन भयका साउव तो बैसको कारन आज भगवान शिवर पारवतिको अलंगित कथा Wir अलोखिक कथा हमिलाई पताई देव भरेर शवनकादी रिष्टी अरूले वनीशक्य पसाडी चुतजी महाराज अत्यंते खोशियों नूँछ तब फेर शवनक दिले बंदसन अब हमिलाई सिवा पार्वतिको अलोखिक कथा सुनाई देव किना की निर्गोण महेस्ट्वरले संसार मा कसरी सघुनरूग दारन करनुछ जा निर्गोंड ले संगुल कशतल्गरनुछ यू विशन मैं विशोट्वरले चेंदन गर्दा पुनि भागवान्गों शिपhte अन्ति मा आये पचि भग्वान शीवा कुम अभास्ता मा वर्षन हुना हुन्छा तथा सबय allons को chronyadgardini Thailand भग्वान शीवालाय हा मेले कärे परिशन्नला बना भॉनी हग्वान शिवाजिरे जब भाक्त नाथी पार्षन्ना हुनौ आए ता ब्रम्मा विष्णु मैस भगवान शिव के अंगवाट उत्पत्ति भएका उन्हें इन्यरु मद्य मैस भगवान शिव को पुरुणा अम्समन इसकारनु आपुण। दोस्रोो शिव हुण चमये श भगवान शिव को पुरुणा ओंड। आपुण। इस्परस्व इस्मनण गर्दे विविन्नकिषिंका प्रश्ण अरू राकि तब सुतजी महाराजले भन्नोंच ये सम्नकाधी रिश्यरो तिम हरूले अत्यंते राम्रों प्रश्ण गरे काले तिम हरू परति मपली अत्यंते गदगद खुशी चु यही खुशी भैको कारणले तिम्हेर को भगती तिम्हेर को प्रेम देखे रा आज अमले शीवा संगा समधित कथा बाचन गर्न गई राखे को छू सुन्ने जिग्यासा ब्यक्त गर्ने शुनाओने ये तीनो टाई क्या उंचन तबंदा करे गंगा जस्ते आत्मते पवित्र अंचन भगवान शीवाजी को कथा बाचन गर्ने सुन्ने तियो जिग्यासा ब्यक्त गर्ने तिने ये ये नचन तबंदाखे शुनाओने इस सबै canा तिने गंगा जस्ते पवित्र हैंचन सदा सीव कथा प्रश्ण पुरुशाम्स्त्रेन गुना तीही बक्तारं प्रिचकम्स्रोतो जान्वन्वी सालिलं यथा ये ब्राम्मण हरु हो ये सवनकादी रिश्य हरु हो भगवान सीवले सात्विक राजस्रत्तामस तीनोटई प्रकृतिका मनुष्यलाई आनन्दित बनाई दिनोंच ये सईले पशुको अत्यागर्ने निष्टूरी कसाई बायेक सबैले उहांको गुनको बारेमा सुन्ने आप तो तो तेम्ता नीच वारो अईना वही ना बने भगवान को चे शबहे लेचे शुम्रसाँ इसे करें जस्मा कुने पनी किसीम बाटा जस्मा कुने पनी किसम को लालत से नपिस्तों महात्माले भगवान शी वजी को भूनगान गर्दसां किना कि ये संसार रोपी बनातन भगवान शीव जीन इमन शो तीम्रो पर्ष्ण अनुशार ले मही ले यो विश्यमा चे बताउचु तो के तीयो त बंदा करें शीव लिला का बारे मा बताउचु जो सरी आज सोनकादी रिश्यरू तपयां ले पर्ष्ण गर्नुव तेशे करें ले नारद ले प्रेम पुर्भग भागवान शीव को यस चुनावन थाले बेद्व्यास ले बन्नुश शुतले बतायका तेश्ता कूरा सुनेरा ती शवी ब्रामलरो अत्यंते आस्चरे चकित वै तथा उन्योर ले तेश्यमा यथार्थम जानने अविलासा ब्यप्त गर्वाने रिश्य पुर्भग भागवान शीव का परम भक्त विद्धिमान पुरुष्ति मिले बतायका आनन्द दायक कुरा सुनेरा हमरो हिर्दयमा कौवत तुहलता उत्पन्न वयो ब्रमार नारत को भीष्मा जो आनन्दित बनावने कुराकानी वयको थियो जो जस्मा यो संसार सागर बात एथार्तमा मुक्त गराय दिने मुक्ति दिने लिलाको भर्णन वयको थियो अब त्यो देवर्शी नारत ले प्रेम भाव संपन्न वयरा शोदेका की सबी प्रश्ण को उत्तर जुनकिशिम्डे ब्रमार नारत ले जहीं गर्णो भई उतिशको विष्मा हामिलाचे बताय द भणेर बनिशके पसादी शुत जिली बन्नूंचे मुनिहरू हो एक समय को पुदा हो ब्रमा का पुत्र देवर्शी नारत मनमा एका गरत पुरुवक तपश्या गर्न चाहाना उप्रत भई उनको महनमा तपश्या गर्ण पर अनंद शित बन्ने जहें उनको मनमा चाहाना उ सत्त महा ब्रम पुत्र भिनी तात्मा तपुर्थम मना आद दे इमालाई परवत्ना कुने एउटा ज्यादै शुबायमान गुफा थियो तेशको नजिक बाटा निरंतर अत्यादेक तिब्रगतिमा गंगा बई रहे कि थिन तिहां एउटा अत्यांते उत्तम अलवकिक्र अ आश्रम पक्तियो तो अलवकिक बस्तु देखने सकने नारद तपश्यागर्न तेहिं गुफामा गयी जिन गुफा दोस्रो सर्गा जिस्ततो तो गुफा देखेरा देबर्शी नारद ज्यादै परशन्न वए उनले धेराई लाम शमने छम्म तो गुफामा तपश्यागर्न उनको हिर्दया सुद्ध भयो उने दिर्णता पुर्वक आशर्मा अवस्तित वैर मौन अवस्तामा रहन दै प्रणयाम को विदी अनुशार समाधीमा वसे नारद अब समाधीमा वसे ए ब्रामण हरु हो उनले जुन समाधी लगाए तेस बाट ब्रह्मसंग साक्षत कार ब्रम्म हुँ वन्य बिज्ञान परकरपंति तेस्तो थेस्तो थेस्तो समाधीमा वसे बिज्ञांन भावती ब्रह्म साक्षतकार करम दला तो तेस्तो किस्तो बढ़िन जहां आफ्वलै ब्रह्मचील प्रें अनुवने किस्तो कि इंद्रपद वहने को ता जक्सले तुन्दुल्या यग्येगर्च, अश्वमेडाधी यग्येगर्च तपश्या गर्च, उसले पनी इंद्रपद परात्त वोनसक्ष, देवर्षी नारद्य घना घोर तपश्या गरनुब, महा को तपश्या ले चाहिए, शारा जगत चाहिए कात न थाले, परकृति मा बिविन्ना किसिन का चाहिए, संके तरुटे देखिन थाले, तब इंद्रपद पनी अलियो, तब इंद्रस्या डराए, पताई देवर्षी नारद्य यो तपश्या गरेर, भलेनात संग, यो इंद्रपद मेरो यो शर्ग को पदैता छिन्दाईन, बनेरक दराए, अत्यंता ग्युहल भाए, उनले आखनो मनमा इन नारद्ले मेरो राजेलीनाता चाहांचन, बने बिजाहर गरेर, अब नारद्को तपश्या बेवधान करना पिरा लागे, पशेले तपश्या गरेले मेरो पद लियो बनता, मेरो राजा पदै को खुश्किन आफने मान मां काम देब को समझाना गरें एस परकारले उनको इसमर्ण करने वी ति ती अतिन दी मान काम देब पने आखने पिर रती सेट ति हा आय, using life, working kalis. इस्तरी आये का कामदेव लाई देखी शेके पसाड़ी अत्यनती कपड बुद्धी भए काती देवता का राजा इंद्रले आपनो स्वार्थ सिद्धी गर्ना का निमित्ध कामदेव लाई संभधन गरेड भने इंद्रले भने मेरो प्यार मित्र है कामदेव मेरो एवटा कुरा ध्यांदेर सुनदेव प्रमला इवटा स्वायोगर बिन्ती सहा कामदेव हने रभुद्धी ये प्रमम मित्र तिम्रो बलका आदार्मा मैले आजा सम्म घरे तपस्यारू को घमंदलै नस्टवरिशा के गोसु येस कानन तिम पिर्पा को प्रभावले मेरो राज्या थीर वाये को सब्सक्राइब तिमले गर्दा आजा म यो राज्या मा बश्ण पाई रखे गुछू यो राजा पद्वाय मेले जोगाई रखे गुछू इंद्रबल्बल्ब दिवर्शी नारदले एथार्त रुपमा सम्मेवेत हुदै दिर्ण निश्चै भैर मनमा समग्र विश्चो का अत्यकुदी भगवान सीवले प्राथ्या रखे गाशंद हुदै रखे गाशन मेरो राज्य मागलान की बनने मलाई डॉल्षा, राज्य मागे बनता मेरो तपत्त गयो, त्येही वायरा जाई, ए कामदेव अब तिम्ले नारत को तपस्यामा बिग्णगराई दिनू परयो, तपस्यामा ब्यवदान उत्पनगराई, अब आपनो मित्र इंद्रले एस्तो अग्या दीशके पसाड़ी कामदेवले ज्यादी हर्षे दोंदेई, ठीकेईचा मित्र बनेरत्या, मुन्चा मगर्ष्य बनेरत्या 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 निश्किए, के उपायगर्न थाले, एस चिल्चिलामा उनले त्याहां तत्काले आखना सबै कलारुको रचाना गरे रवने बसंताले पिने ज्यादी उन्मत्त होदे आखना अनेकों बहार देखना थाले बसंताले उत्पन्न गरे, एमुनियरू एसरी कामर बसंताले अनेकों उपाय लगाउदा पनी नारत्को चित्तमा कोनी प्रकार्व विकार उत्पन्न भायएगा, पागवान सिबको ज्यादे एकाग्र भायएड रणु को मुख्य कारण को विश्यमा शुना, तेस समय मा भगवान सिबको किर्पाव गरदा नारत्मा कांदेव को पुनैपनी प्रभाव परना शकेना, कांदेव ले गेपनी दरना शकेना, पहिला तेई आश्रम मा कांदेव का सत्रू भगव समय मा रतिले कांदेव लाई फेरे जीवित गराई दिना देवताहरु संग अनुरोद गरिन त इसरी प्रार्थना सुनी शके प्रशाडी देवताहरु को सबई को कल्याण गरून का निमित्ता भने रागवान शिवजी ले शिवजी संगा चाहिए रतिले चाहिए जीवित लए दिन उपरेव वने शेनी प्रार्थना घशाडी हो प्रार्थना गरिशाग चली के समय प्रशाडी भागमान शीव जीले दिवताहरु बननोग चैसे प्रलब leader ivies और यहां यो इस्थान मा कांदेव को कुमेammfoodshake परभाभ नरे साइन देखिने चा त्यों ठाउशम्मा कामदेव का बाढ़ ले पुने बने प्रभाप पार्न सब्दाई ना बाने रा भगवान शीवजी को एस परकार को आज्या अनुशार त्यों ठाउओमा नारत परती प्रार गरेको कामदेव को बाढ़ ले कामगरना सके ना अशपल सिद्ध उनि ततकाल इश्वर्ग लोपमा इंद्रको नजिकमा गए एमित्र मोईलत शकीन बनना थाले शबै ब्रतांत सुनाई तीस पसाडी अब इंद्रको आज्या अनुशार भुनी बसंत शएद भाईर आकनो इंद्रमा आकनो किता स्थान मा गए त्यों समय मा इंद्रलाई देर जाने नहीं वयों तरा उनले देवर्षी नारत को पर्शम सागा दे तरा भगवान स्थीवको माया को प्रभापमा परेकाले उनले त्यों पोईले को पुरा संथन शके नन यह थार्थ मा यह समसार मा बैका कुनही बिनी प्रादिले भगवान शिवा को माया का विशय मा यह थार्थ रुप मा जानन पर दाशा तबमात्र भगवान लाई प्राप्त गरना सकीनच, भगवान को जोने माया रुपी ये संसार साघर से ये स्पार्टा हाचाई बच्ण शकीनच त भगवान शिवाजी को किलपा प्राप्त वयका कानुले नारबले अत्यंते लाम समेश म तपस्या गरे जब उनले आपनो तपश्या पुरुना भाय को अनुबत्ती गरे तेश्वसी उनी तपश्या गर्मस्वडेरा फर्के उनको मनमा मैले काम देवलाई प्राजित गरे भन्ने किसी उनको फेरी येता देवर्शी नारद दाई किवाय तबन्ता करे गमध उत्पश्या भयो। भगवाण शिवजी को माया द्वारा उत्पश्या भय काले अव त्यो पूरा नारद ले बजना शाके नं तेस्तर पुस्च्ण मुनियरो प्रप्रम्म भगवाण सिवजी को महा माया धन्याचा दन्यास वहां को मायाको गश्म परेगा उना दे बर्मा विष्ण शेट देवाताली पिने देशको जाई गती देखना सख़वाइनां त्यों माया को घ्रण्यास अब त्यों नारद पनी त्यास पाता बचे नन उनलाई जेकि वहाता भंदाखर गमंडाया हां बेरु तपश् जैने अब ना बनिंछंतर सिट शेय एक फाया जय थे पर्बेंने खाहन सकी अने कुछ सथान माद को गेर हां भोए धैन आरद भने मा अथेंट पर्भू भाणै जै कुरा घर खम पर्वु अने को बिजय आशिल, पर्वु अने को माली, मत काम देपला पिन जीते मन्दै, अब पुरा मादेपला पुरा हाद शुना मन्दै, येस परकारली कुना शुनी शक्वे सेड़ी भक्तरलाई माया गर्णोने भगवान शीवाले आपनो माया बाट महित भएर, ये था किन भप न नारद, तीमी अंत्येशंते बुद्दीमान शुओ, तीमी ज्यादयी विद्वान भयकाली पर्षमषा गर्मायोग्य पनी शुओ, तीमी देवरशी आऊ, देवरथाकारी शुओ, देवरशी नारद, अब येवड़ा कुराचिन ध्यांदेर शुल, तीमीले अबस्तामा पने क्रसाईलाई पने न बताऊनु जिनकी यो सिद्धी संगा समंधित कुडा भायकाले एसलाई एथार्थ रुपमा गोप्पे राखनु पर्दाश अपुले सिद्धी साधनागरे का कुडारू अरकाला बताऊनु उदाईना वन्ने यो ज्यान तो आज बली मा आहरा मिला मशिता अफोनी न न बेशेव उन्ने शाधनागर आजाएस तुम दिखांघ्शनिस्धी साधनागरे के रिकला'S बन्ने करा ओई न बने गने वने तेसको जिन खेंको फ्रफ्राप्तिम पर नियों किसिंगो फ्राप्ति सिद्धी साधना गरेरा अरकालाई बताई यो बने टो खलप्राप्ती बोड़ें ते शेव ना प्राम तीमी मेरा लागि अत्या प्रिया सो खेरी ये नारद ते शेव से ले कर दाखरी यो महाले उपदेश दियेकुं भागवान शिव जी लेवा नौनच तीमी मेरो पर्म भक्त वाएका कानने महाले यो पुरा बताएं उनेοι भच्वान स्िव जीले नाड़ ले अत्यनते दिव्य उकश्व दिन उ बहुhmen. दर भच्वान स्वीबा को मायाले महित भयकाले नाड़ ले उहाले दिये को उकश्व पषिछड पनिपचे नहीं. बुद्धिमान मनुष्य अरुको अनुभुति का आधार मां भविस्य मां प्रात्त हुने पर्म को गत्य अत्यन्ते बल्वान हुँछ इनकी भागवान शिवको अभिलाशा मां कुनाई पनी पुमानिशले परिवर्तन ल्याउन सक्ले। तेस्पस चाद देवर्शी नारद ब्रम्म लोग गये त्याँ पुगेर आखना पितालाई प्रणाम गरे देवर्शी नारद ले आखनो तपश्य को बलको आधार्म काम देवलाई प्राजित गरे को गुरा अब एता पितामह ब्रम्मा जिलाई सुनम्न थार। ती देवर्शी नारद का एस किसिम का कुराशिने शके बसाड़ी ब्रम्मा ले भगवान शिव को चरण और को चिंतन गर देवर्शी नारद प्रमात्म भगवान शिव को चरण और को चिंतन गर देवर्शी नारद प्रमात्म भगवान शिव को चरण और को चिंतन गर इस कारण ज्यानियरू मत्ये सर्वत क्रिष्ट देवर्शी नारदले ब्रह्माले बतायको कुरा पनी आखनो लागी कल्याण दायक माने दान। इस कारण ती बुद्धी प्रमित भैका नारद आखनो पुरा सवै सुनावनो परो वनेर गमंडले चूर हो दाय भगवान शिवजी को पास्मा गये। भगवान बादले नारदले आशनमा बशालेर भगवान शिवको चरण को इस्मरण गरदे ये थार्त परक्र भमंड बिनास गरने कुरा आज भगवान विश्णुले नारदले बताउदे होंचा। भगवान बिश्णुले की बन भयोत मन्ना करे। तिमी यहां आउनो को उधस्य की हो ए देवर्शी तिमी धन्य चो तिम्रो दर्शन पायर आजमा अत्यंते पवित्र भगवान शिवको शिवको रिश्णुले नारदले ये थार्तमा को मोह को बश्मा परेर अउनले आपनों अभिमान पुरण कुरा हरू। अभिमान पुरण कुरा हरू उनले भगवान विश्णुलाई शुमरपन। यस्ता किसिम्बाट ज्यादे अहंकार संपन्ड कुरा शुनिशके प्रसाडी मनमने भगवान शिवको चरण कमलको शुपनन गरे पची विश्णुले उनले उनले कांदेबलाई प्राजित गर्णुको ये थार्ता कारण। पुरुन रुपना जाने तियस्पशी भगवान शिवको आत्मसरिपी भगवान शिवका परमभक्त विश्णुले ज्यादए भक्ति वाबले आपनु शेर नियुर्यायर हाद जोड़ दे परम परमात्म भगवान शिवजी को इस्तुति कर्ने शिल्शिल्यामा बने देव देव महादेव प्रसीद परमेश्वर धन्यस्तों सिव धन्याते मायासर वभमोहिने विश्णु भगवान शिवजी को क्यो बनेर ध्यान करनों बता है ये देवादी देव ये महादेव ये परमेश्वर तपाई मवात पर्षन वाहिदिनों इमेरो वलेनात तपाई धन्य अनुँच तथा सबैलाई महित बनावनी तपाईगो मायापनी धन्यसिन। एस प्रकारली भगवान सिवको स्तिती गरिशेकर पुषारे विष्णुली आखा बंद गरिरो महापो चरण कमलकमा ध्यान गर्दे चुपलागे। तिमरो हिल्दे पनी ज्याताई विशाल स एमने जस्मा भग्ती ज्यान्र बईराग्यको अबाप्च तेशको मनमा सबै प्रकार का दुखरुको कारकत्तो कान मुह लगाद का विकार ततकाल उत्पन्न उन्च तिमी सदै भरिका लागे त्योकुरा त्याग र सुद्ध बर्तमा रहने प्रमचारियो तता सदै ग्यान्र बईराग्यको तिमी संपन्न चौ येसका नन तिमी मा विकार उत्पन्न असंभब्च किने कि तिमी जन्मसिद्ध निर्विकार शुद्ध बुद्धि संपन्न चौ विश्णु का एस्ता किसिम का कुरा शुनी शके पचाड़ी यह स्वामी यदी ममातित अपाय को किर्पा रहे को छबने, कामदेपको ममातित पुने प्रबाप परनस्थकने शंबावना रहां देना यह परकार का पुरा गर्बशी आपम इच्यान शार भंभीर गर्णे देवर्शी नारद विष्ण उलाई प्रणाम गरेर त्यां वट विष्गी रिष्यर लेवन्लों सा यह सुता यह धर्मात्मा वे विदाव्यास का सिस्या तीमीलाये नमस्कार शा तीमीले आमी माति कृप प्रकार ने देवर्शी नारद अब विष्णु लोग बाट त्याँ बट इनिशके पसाड़ी देवर्शी नारद कहां गये था येस पिसे मा हमिला शुने इच्यासा बने शके पसाड़ी बेदव्यासले बन्नों चत्ती दिशियर को इस्तुकुराशी ने शके पसाड़ी पुराण बने रशुनावने पुरुशरुमते सर्वस्त क्रिष्ट तथा धेरे भुद्धिमान शुतले अनेकों प्रकार को शिर्ष्टी गर्णुने भगवान शिवती बिश्मरण करदे भन्न थाले शुताजीले भन्न थाले ती देवर्शी नारद तेहा बट आखनो अंशार माया को जात विश्नुले ततकाले आखनो माया प्रकड गराए तेस्वसी विश्नुले देवर्शी नारद जान लागेगो बाट मां सय योजन फईलियको यवटा अत्यनते विशाल नगर रचना गरिनुए त्यो नगर अत्यनते ज्यादै अस्चरिय जनक्र अत्या अत्यार माडिया बनाए दिनुगो तेहां वायेका अनेकों परकार का बस्तुले तेसको सोबा बढाई एको थियो त्यहां का इस्त्रीर पुरुष्का लागी खेलबाड गर में धेरें ठाउं थिये मनरंजन गर में ठाउं थियो नगर चार ओटै मानिस्टले तेव भरिये तेहों नगर का ओश्यरी श्याली राजा को नाम सीलल नीदी थियो और अफ़ने पुत्री को स्वंबर गरावने पर्यासमा लागे का थि तेसेले उनले उठा उचाजनकारे क्रम उनले चाही आयजना गरे का थि आखनो श्यरी को बिभाका नीवित्त भने रहु त्यो नगर का राजा सिलन इदी की पुत्रिलाई बरडगर में अविलासा लिये रा फिर्थिवी भर का चाराई तिरका राजकुमार अरो त्यां आखनो बेगन नखिश्म को बेश भुशाले सज्जिये रा त्यो ठाउमा आये का थिये ये इस्त परकार बाट त्यो सुन्दर नगर देखिशे के प्रसाड़ी देवर्शी नारद अत्यातिक मोहित वै अहा कती राम्रो शहर अनि त्यो काम देवलेता त्यो विभासक सम्दित काम भाशान आले अत्यों ते आसकता भई को उनाले नारद राद नारद पने त्यो राजा को गहरमा जानु परो त्यांता छरीको विभा हों देखिशे के प्रसाड़ी त्यांका राजा शिल निदीले उनलाई रत्नाले बने को आशनमा भशायर उनको उजाग त्यो पसी ती राजाले आपनी सिर्मती नाम भईकी जादे सुन्दरी कन्यालाई बोलाई र उन देवर्शी नारत को चरणनमा प्रणाम गर्न लगाए ती कन्यालाई दिखिशे के पसाड़ी देवर्शी नारत ले अत्यांती आश्चार्जे के त्हुदै राजा शिल नदी संगा भने हे राजन इनी देवतागी कन्या जस्ती अती शुंदरी तथा भागेशाली नी कन्य को हुन देवर्शी नारत का एश प्रकार का खुरा शुनी शक्ये पसाड़ी राजा शिल ने दिले हाथ जोडेर भन्न वयो हे देवर्शी यी मेरे पुत्री हुन इनको नाम स्री मती हुन अईले इनको विभाह गर्ने समय भहिर एको शा एश कारणने गर्दा खेरी आपनो लागी सुन्दर बर्चनट गर्न इच्छा भयकाले इच्छा ले चाहिं नी चाहिं स्वयम बर्मा जाना लागी किसन इनमा सबी प्रकार का शुब लक्षन हरो भयका शुन राज सिल्न अधिका एश प्रकार का कुराशुनिशके पुछाडी काम बासाना को प्रभाद मा आयका देवर्शी नारद्वे ती कन्याले मैले प्राप्त गर्नपा आये हुन्धियो भन्य किसिम को इच्छा राग्रे राजाले सम्बदन गरे एर आजन तिम्री पुत्री सबई किसिम का शुब लक्षनले युप्त चिन ज्यादै शोभाग्य साली निछिन धन्यर साक्षात लक्ष्मी जस्ते चिन संप्रुन गोणकी छानेर इनको हुने वाला पती निष्चे रुपमा भगवान संकर जस्ते वैभव साली सबईले मनने कसे संग प्राजित नहुने प्राकर्मी काम भाषन अले प्राजित गर्न शक्नेर सबई देवता भन्दा उत्तम मुनेशन मनेर पता करता आक्नो जस्त ब्यक्ष्य करनो थाले इस परकार बाटा कुरा घरिशके पछाड़ी राजा बाता विरा भयरा आपको एच्या नुशार गुंफिर गरने नारत त्या बाटा हिने उनले उनलाई काम ले अत्यनते ज्यादे आसकत बनाय को थियो तदेवर्शिनालब भगवान शिवको मायाले उनलाई एथारत बन्य किशिम को चाई विचार गरिरा किये उपाय लांगता चे मा सुवेंबर मा आयका राजार लाए छड़ेरा चाई उनले मलाई बरण गर्छिन बन्य किशिम को चे उनको मनमा विचार आयो किना कि सबाई नारीलाई सुवेंदर या यथार्त रुपमा प्रिया चाई सबाईलाई सुवेंदर इस्त्री चाईंचा सबाईलाई सुवेंदर पती चाईंचा सबाईलाई सुवेंदर या मनपर चाई ना तो मलाई सबी बंदा सुन्दर एदी उनले देखिन वनेता उनले मलाई सहजरुप मा श्वीकार गर्शिनु एस तो किश्म बाटा काम बाशन अले अत्यादिक व्याकुल भयकाती देवर्शी नारद आखनो मनमा एस प्रकार को द्रण विचार गर देई भगवान विष्णु को रूप गरहण करने अविलासा लेर उनी ततकाल अबैकुन ठलों बाएक। त्याहां पुही शकी प्रचाडी भगवान विष्णु ले प्रणाम गरेरा देवर्शी नारद ले बने हे भगवान विष्णु मा एकांत मा तिमेलाई आपनो समंध मा एक्तियोटा कुरा को अभिलासा अनुशार को कार्य गरने भगवान विष्णु ले बनना हुंछा नारद तिम्रा लागी तकी मस्टमए दियाल शुली अने बचिन नारद संग बने हे देवर्शी अवथ्दी में आपनो कुराजाएं बना छी तो गवान विष्णु को एस्टो किसिंको खुर परम भक्त राजा शिल्ण दी आख्षनो दर्म पानन करने कारे मा शरय यकाक्र वैर लागी राखे का चन। उनकी सिर्मती को नाम शरी उनकी सिर्मती नाम गरीकी यहटी पुत्री छम शरी छन अत्यनती शुंदर चन। उनी तिने युटा लोक मा सवे उन्दा सुन्दरी वैगो कानले विष्चु महिनी का रुप मा उनी परचार वैगी सिर्मती विष्ण। ये विष्ण। मह उनी स्वेंगा विभाहा करना चाहन छो। राजा सिल्नी दिले आपनी पुत्री को इच्छे अनुशार स्वेंबर कारेक्रम आयजाना गरेका शन। अब त्याहा सवागी उनका लागी पृथिवी लोग बाटास जता तताई बाटास सारा राजकुमार अरु आयका सं। अब विष्ण। तिमीले आपनो रुप मलाई देव भने मलाई उनले आपनो पतिको रुप मा श्रीकार गरने कुरा सुनेचिछ। तिसाइडे तिम्रो शुरुप प्रात्त नवयको अबस्ताना उनले मेरो गांटी मा बर माला लगाउ दिनन। एना तिमी जादै तिम्रो मा ज्यादै प्रिया सेवको येश्कारण तिमीले मलाई आपनो शुरुप देव। जसका प्रभाबले ति राजकुमारे श्रीमतिले मलाई आखनो पतिको रुपमा सहस्रा रुपमे श्रीकार गरने। बनेरा देवर्शी नारत ले भगवान विश्ण संग आखनो शुरुप भगवान विश्ण को शुरुप मारे। एसता किसिम बाट देवर्शी नारत ले अविलाशा गरीश के पसारी भागवान बिश्णुले बन्नुगो ये देवर्शी नारत तीमे आपुले अविलाशा गरेको ठामा जाओ तीमे मेरा लागी विशेश चाओ तो वैको कारण ले अब मा कुने बईद्य ले ज्यादे पिली त्रोगी को उपचार गरे जस्तो गरेरा मत तीमर पुने कल्याण को कार्य गरे दिन छो किनगी तीमी मेरोगत परमभगता हू विशनूले नारद का सबय अंग आखना जस्ता बनाई दियेरा अनुँआर बादर को जस्तों बनाई दियेरा त्यहाँ बाट अद्रिच्त बहे यो कुरा आता नारद आता शाय अनुगार मादर कश अरु अंग विष्णु कश नारद विष्णुले वने को कुरा सुनेर तिहां आफुलाई उनको अत्यन्ते मनमहक रूप प्राप्त वैको मानेरा उन्हें हर्शी तुमदै त्यो समयमा देवर्शी नारद आफुलाई सबी वन्हें वन्हें शोबाग्य शाली मानेरा मानेरा ची अर्शले गदगद वैको तर उनलाई वास्तविक्त था तेना विष्णुले के गरे बन्ने कुरागबने उनलाई ज्यान थी एना अब तेन्दे मत विष्णु जस्तो भैए संसार को सब्बंदा राम्रो भगवान तेहां ठुलो स्वेंबर को आयजना गरियेको थियो हे ब्राम्रो अनेक अनेक किसिमका प्यानेरा राजकुमारो रायका थिये मानो दोस्रो हिंद्रको शबा जस्ते द्यारे शबा संबन्न देखियेको थियो तर तेहां तेहां तेहो देखेरा देवर्शी नारत्पनी तेहो शबामा गईरा बशे त्या बशेर ज्यादाई पटक ज्यादाई पर्शन्न ता प्रुबक उनले विचार करना थाले भगवान विच्णुको जस्ते रूब दारण गरेको उनले ती राजकुमारीले पक्काई मलाय आपनु पती बनावने छिन बनेरा देबर्शी नारत लाई आपनु अन्वार अती राम्रोचा बनने गुराको उनले जैं गमन्न गरे तरा उनला किये था अन्वार ता ब्राम्र आपनु परिबर्तन वायको राश्यक को विश्यमा था थी तिया नारत को शुरक्षा का लागी भगवान स्चिवका दुयोटा पार्शद आयका थिये तर्था तीनियरू ब्राम्र को शुरूब दारण गरेका थिये अत्यंते गोपनियरूप मा बस्यका थिये तिनियर वायकाले अभिवेकी भायर भुजे रती दुवे पार्शरले उनको नजिक मा बस्यरे के करका संग कुरा कानि गर्दै आस दै पुडाउन थाले उनियरूले आपसमा कुरागर्ने शिल्सिलामा बने का थिये देवर्शी नारत को सुरूप निश्यत रुपमा भगवान राजा की पुत्र ले आपनों पत्नी बनाऊं इच्छा गरेका संग येस प्रकार को छल्पुरूण कुरा गरे त्यानि रा नारत को खिल्ली उडवन थाले उपाहास गर्न थाले तक देवर्शी नारत कामबाशनाले ब्याकुलवाय का थिये तेशेले उनले उनियरको बास् राज कुमारी अन्यों इस्त्रिय अरुले घरिये रावार मां आयिनी अत्यन्ती पर्म संदरी विश्च्य की प्रखात रहिएगी तेश्ति राज कुमारे सुनेई सुन नंगोत्य अत्य शुन्दर माला ले ती राज कुमारी शुम स्वाइबर को सभावा को बीचम लक्सम जस्ते गरेरा वसिन उब्यन ते उत्तम बर्त को नियम पालाना गरने राजा की करने हादमा मालालीयर इच्चानुशर को बर खोजी गरने शिल-शिलामा त्यों समग्र सबामा गोन थालिन त्यों सबामा देबर्शी नारद को शरीर विष्णु को जस्तोर अनुहार बादर को जस्तो देखेरा उनी ज्यादाई रिषाइन तथा त्यां बट आपनो नजर हटाएरा पर्शन नाता पुर्वक अरको तिरा लागे नारत लाइते एरिनान रिषाइन बादर को मुक्षन यो स्वेंबर सबामा आपनो चाहना अनुशार को बर न देखे पसी उनी दुखी ब पुर्वक अनुखा पुटि बिष लाइते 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 लियाथ इसी ब्रशन बादर को अनुखा अरुर्व अर्श्वायो ति करनां लीततल लागे लागे नित्वाए नाता सेरे पसी का यो सोन्धार को और लगे łव्याही नाता लेते मिया miejsce लेत लाघ लेली बसने ल बेला वयका सबई राजकुमार सिर्मती का कारण ले निरास वय देवर्शी नारत अती कान सक्त वयका थिये एस कारण उनी तुन्ते ब्युहल वय तेस्पची ती जुई ब्रामण को रुपदारन गरे रत्यां आयका ज्यानी रुद्र गणले काम बासाना को पिल्याले ब्युहल वयका पिडिद वयका नारत नै बने ये नारत ये देवर्शी तेमी अनावस्चे पुरुपमा काम बासनाले महित वय राखे काचो तथा आखनो सुन्दरता प्रभाबले राजकिमारले पाउने अविलासा राखे काचो तीमीले आखनो बादरको जस्तो ग्रेनेत अनुभार एरेका छैनाू पनेरा बनिश के प बनले एस्तो कि सुगो पुरा गनिश्य के पसाडी देवर्शी नारत अत्तिन्ती आस्चरी चर्गित वय उनी भगवान शीव को मायाले थार तुरुपमा महित वय काचिये उनले अईना को अगाडि गाएर आखनो अनुवार एरे अईना को अगाडी गैर आखनो अनुवार एर संता आखनो मुख्ता बादर्बो जस्तो संता एस पसाडी बट रीशले आगो बले जस्तो दं दंती भयरवनी माया बट महित भयका बगवान शिवकाती दोई गोंडलाई स्राप दिदै बने तिमी अरू दुबाई डेम मा ब्राम्मण को उपहास गरेऊ येस कारण तिमी अरू दुबाई को ब्राम्मण को बिरियवट उत्पन्न भयका राक्षस उने शो तिमी अरू ब्राम्मण को संतान भयता पने तिमी अरू को आकार राक्षस को जस्तो उने चा आपु अरलाई इस प्रकार को स्राप दिये पिनी भगवान शिव का ती दुवैई ज्यानी गानले देवर्शी नारद महिद भई को बुजे रके इवाद ना ये ब्रामडरू उनेरले सबी घटनालाई भगवान शिव को चाहना मांचन येशेरे ज्यादे उदाश मवे आकना अपनु ठावमा गयर भगवान शिवेचे को इस्त्रिती गर्न थाले ते महाज्यानी शुत एस्ता किसिम बाट ती दोयटा गण आकनो अभिलासा अनुशार्तिया बाट अन्नेत्र गय बची कामबान शाना दे देरे विवल भई का अर तेन तै नारद ले चे किये गरे अब रिशाय का नारद ले किये गरे न बन्ना करी भगवान शिवाजी को इच्छा अनुशार तिया उआको माया बाट एथार्त रुपमा महित भयेका राजकमारी परती विशेश रुपमा आसक्त भयेकाले उनले उचित्र अनुचित को पजाई भगवान शिवाजी को इच्छा अनुशार नारद मोह बाट मुक्त होना नसक्त काले उनलाई ज्यान भयेनार विश्नुले गरेको कपट समझी देई उनी अत्यातिक मात्रमा रिशाउं देई उनी ततकाल विश्नुलोग गरे भगवान शिवाजी को इच्छा अनुशार विवेक इन भयेकाती तथा समाधी आले काले दनकियो को आगो जस्ते गरी रिशाउं काती देवसी नारद भगवान विश्नुलाई अले कत्ते ब्येंगा रुपमा ब्येंग्यात्त नक रुपमा केई कुरार भन्न थाले ये विश्नो तिमे अत्येंदे दुष्ट सुभाबकार छोओ कोपटी छोओ तिमी ले समग्र विश्वलाई आखनो महजालमा पारी रहन छोओ तिमीले अरुगो उन्नती भयगो देखना सकदाई नौ तिमी मायजालमा लठ्याउन वेरी शिपालु भयकारे तिमरो घृदाय पने अत्येंदे कालो छा एसकानन तिमी वे प्राचिन कालमा महीनी शोरूप दारन गरी छलकपट गरिर असेर अरुले अमरित नदेर वारुणी मदेरा पिलाय का थियो एसता प्रकारवट निरंतर छलकपट गरने कार्यामा लिप्त विष्णु यदि भगवान शिवले किरपा गरिड़ विष्ण नप्योनु भयको थियो वने तिमरो मायाज तिसे समयमा शकी दिथियो एविष्णो तिमीलाई कपट पुरड कार्या देरी प्यारो लागने भयकाले तिमरो शबाब अशल नवयता पने भगवान शिवले तिमिलाई शोतंत्रा बनाय दिनू भयको सा भगवान शीब ले एशरी तिमी लाई स्वतंत्रता दियेर रामरो काम गर्न भएन तिमी उआको प्रभागो विशेमा यथार्थमा जानेर स्वतंत्रता कुर्व कार्य गरी राखे का छो। अईले तिम्रो वेवार देखेरा भगवान शीब पस्तताप गरिणानों भएको अला आपना बचन रभी वेद को प्रमाड़ित्या स्थापित गर्ने भगवान शीब ले ब्राम मनलाई सर्भव क्रिष्ट बताउनों भएको छा। अई विष्टु तिम्ले जशको प्रभाबने तिम्ले फेरी काईले एस तो कामगरने चाहिना। आजसमा तिम्ही पुनाई सक्ति शाली अदमा तेजसी पुरुष्को फेला परेका चाहिना। तेसकारण आजसमा निश्चित रहो। तरह अब तिमीले आपनों कर्म को एथार्त वह अल पांशो। विष्टु संका एस्ता किष्टु बाता व्यंग्यात्म कुरुपमा विष्टु लाई। शिवजी को मायजाल मा परेको देवर्शी नारद ले आपनों प्रमतेज देखा हुँदे। रिष्टु ले आकुल हुद्धेयी भग्वान विष्टु ले स्राब दिने कर îmma कने विष्टु तिमीले मला आइ स्तिका लागी अत्यनतई बिवर्धित कहा ब्याकुल बनाइ। लिजा बिनेर्शी के लाई स्वराई ल आय। को बस्मा पार्मे कार्ये गरी रहे रहां चाओ एस प्रकार को कप्रम्प्रणा काम्धित गरेड़ तिमीले मेरो जुन शुरुप बनायका चाओ कपट गरेव कपटी तेहरी एही रुपमा तिमी मनुष्य उने चाओ इस्त्री का लागी अरुलाई दुख दिने तिमीले पनी इस्त्री बियोग को दुख बगने चाओ तिमीले मेरो मुख बादर को जस्तो बनायकाले तेह समय मा बादर नही तिमरा स्वयोगी उने चाओ तद रुपेला मनुष्य त्वं भव तद दुख बग गरे यनमुखम कृत्वान मे त्वं ते भवन तो शहाई न आजम जश को जश्च जुन मुख बनायर मेरो उपास गरयो एशाईली नही तिमरो स्वयोग गरने चाँ तिमरा स्वयोग एउने चाँ तिमी इस्त्री को बियोगू तुमिले जायने भवश परने सा ऐसे पर्कार ले यह थार्त मा अज्यानको बसमा परेगा नारते भगवान विश्नु लाई शृराब दियेप रखी भगवान विश्नु ले शित्टीका प्रकारदे श्राब सहस्रश्वी कारगरे तेस पसी देरे महालीला गर्णुने भागवानुशी वले ती ज्यानी देवर्शी नारद लाई यथार्त रुपा महित बनावने आपनो माया तानी दिनु भयो परकाले तियो माया को परदा हटने वित्तिके देबर्शी नारद पोहिले गो जस्ते शुद्ध ज्ञान संपन्न वाई उनलाई पोहिले जस्तोगेरे ज्यान प्राप्त गर्ण वायकाले उन्मा वायको ब्याकुन्त आर्टे कोमदा उन्हें ज्यादे आस्चरे चकित वै तेस पसाड़ी ती नारद धेरे पस्तताप गर्दे आपनो पटक पटक निंदा गर्ना थाले अहो मतस माह माया मा परे चुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ मा भगवान सिवको माया को जालमा परेकाले मेरो बुद्धी बूद्धी भीग्रियेगो थिए यहीले मा इली हजुरलए दुरवचन बोले प्रभू एनात मैं ले हजुर लाई श्राप दियें हे प्रभू त्यों श्राप निश्करिय मिथ्या बनाई दिनू परभू हजुर ले अहो मैं ले देरे छुलो पाप गरेको उदा मनिश्चीत्रुमा देरे डरलागतो नरक मा परनेचु यारी मा तिम्रो दासुं एसका नट तिमेले मलाई यो पाप बट मोक्त बनाई देऊ प्रास्चीत्त को गारे में बताई देऊ ज्रस्ले गर्दा मा नरक जान न परोश पनेर एसता किस्म बाट देवर्शी नार्दे अईले माया मोहा को रूपी त्यो माया रूपी उस बाट निश्कर शके प्रशादे भगवान विष्न को बन्ना न गर्दा रेश था प्रशादी भगवान विश्न वन्नुन छो एस इस्य तिमे चिंदा न गर्द तिमे मेरो उत्तम भगत वैको कुर्या मा कसे लैं दुईभिदा शेना संकच चाइना येश कारण अब्मत्मिलै तिम्रों कल्याण बदावं छुं किया दिनल सब्रसNew चसbnां ओनिर्स 된 परेबर दिन दरोंबोड नियू शानू परेबरेह कवितित और परेबरें स्पैने उसकाने लार्ड सुन हैं पर्षाय। दमें नाद बटे खर अगान पोल बक ने आपताने दोताय अधाम में hostile सबी कार्य भगवान शीव को इच्छी अनुशार महयको वन्ने कुराचाई विचार गरेड़ा विचार गरेड़ा द्रिन निष्टे गर परम बर्म परमात्माच सचिदानन्द बोधन निर्गोन निर्विकारी चा रजा स्वत्व तमापर उहने प्रप्रमा उनुचा परमात परकट उनुचा एस कारण उहां निर्गोड तथा स्वगोड पनि उनुचा एस कारण निर्गोड अबस्तामा उहाको नाम शीव र उहालाई परमात्मा मयसर ब्रम परबर्म अभिनासी अनंत महादेब सहित का अनेकाउं नाम बले संबोधन गरींचा उहांको आग्या पाल दार्ण गरेरा सारा सनशार को सम्हार गरनोंच जसको शिवसरुप सभई को साक्षी होनोंच ये देवर्शी नारद अब मत तिमेले अत्यादिक सरल उपाय वताउंच जो सुखद सभई पाप नास गरी दिने भोग्र मक्षा दिने शा ध्यांदेर शुट तिमेले आखुमा व परकार को पापबटा तकाल ए थार्थ रुपमा शुनिये मुकता होंच व देवर्शी नारद को एस प्रकार को उपदेश दिए बचे भगवान विश्णुली उपदेश वन्नुबय। ये देवर्शी तिमीश वोक नगर तिमीले तमीले प्रकार को अपराद गरएका शैन म्र्टु लाइ प्राजित गर्ने कालको महा काल घखावान शीब वह नच by अवन्य साद Dr.ará ओपाशनागर पुजागर अरदनागर वजन गर उहां को बारेमा सुनकर उहां को पुजागर शरीर मन बचन ड़ा भग्मान शिवजी ले पराफ्टों कर दोट्या है जीवनमुक्त हुंछ भगवान शिवा को नाम गुरुपी डड़ेलाले पात्तक रुपी छुल छुला प्रभत अनायस शुरुपा वस्पांचन यो पुरा शत्य वयकोमा पुने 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 किश्म को दोईविदा चाहिना तिमिले भगवान शिवाजी को ध्यान गर दिवर्शिन नारद जुन् पात्यो विस्ण्षार समगर पृति विलोकमा पुनी छाहिना योड़ा सत्य वदाउंद चु भगवान शिवाजी को इस्प्मनन करदा ब्रह्म हत्या सैथ का पापरुपो अस्मीत थुक्पर रुपने पुनारुपमा नस्टावंशन येस कारण हे नारद भगवान शिवा को नामुरुपी अमृत हमिले पियुनाइ परद चा ते नपियुदा समो्म व्यक्पिलैं सांति प्राप्ति हो दैना भगवान शिवा जीको नामूरुपी अमृत को गर्शाको धारा इश्नां गरेको मानिशले संसार का पापर को डडिलुको विश्मा रएपनी सोब गरने नगर्ने सुनिशित्चा सोग उन्योरला खाली हो दैना सोग गर्नो परदैना एस कारण जो मानिशले भगवान शिवजी को पुरुण रुपमा जाई आरादाना गरदाश उसलाई भक्ती किरपा प्राप्त हुन्छ मेरो विश्मास अनुशार जसले भगवान शिवजी पुरुण परती एकनिश्ट तथा असाद्रण वक्ती हुन्छ त्यों मुख्त हुन्छ जुन मानिशले आखनो शरीर का अंगस खरानीले सुद्ध बनार अत्यादिक एकागर वैर शिवजी को पुजा गर्षा त्यों भगवान शिवजी को प्रम भक्त हुन्छ ब्रह्म अत्या जस्ता सबेंदा थुलो ब्रह्म अस्व ब्रह्म हथ्या ब्रह्मस्व जस्त्व कामगर्ने व्यक्तीले पनि बगवान शिवजी को आयदन गर्द शन्थेस्ता पापपत किन्छ मुक्त हों चत्यो भगमान शिवजी को पुजा सर्वत क्रिष्ट शादनो इश्कारर हे नारद आजद खीत मिले अत्यंते भक्ति भावले जगदंबा उमा सैत माता पार्वति सैत शिवजी को भजन गर र पोईताला देखी सीर्षम खरानी को लेव गर दे आदर पुर्वक शिवजी को सबयंदा उत्तम मंत्र ओम नमा सिवाय यो मंत्र जब गर वेदमा बताईये को छ भगमान शिवजी को लागी सबयंदा पिरिया रुद्राक्ष उंच तो रुद्राक्ष धारण गरेर यो मंत्र को विदिपुर्वक जब गर भगमान शिवजी का पथा सुन भगवान सिवाजी को खिरपासि मेलेव प्राप्ताँसूच। Kinghteiner. अनि भगवान सिवाजी लाए इЗЫर्दाय। भगवान शिवाजी को चनम अर्ली श्थापना गरिला। उस्दते करेले। शिवाजी को अतुलिनिय महात्मय को विशेमा झान्य fabrics कि नहीं पतावान, काशी इमाँ चाहू धाव। थाणो पासी भगवान, शिवाजी को लागे अत्युनुते प्यारोचव. कि पती माँ जाव। ब्हुषी पति माँ जाव। ब्हटी निमित्त प्रिपृति को सभवान, शिवाजी को आरदना घर्षो बने। शिवजी को किरपाले तिम इमा भयेको यो सारा लेश रो खटेर जाने शे भ्रह्म, भगवान, शिवद का सविवन्दा प्यार भक्ता भआ का हुनाले भ्रह्मा जीले पनी गेरे परशन्नता पुरवक भगवान शिवद को महात्म शतनामस तोत्र अब तिमिलाई सुनावने छन ये देवर्षी नारद आज देखी तिमें येकाग्र पूर्वक भगवान शिव को आरदनमा लागेर सिव भग्त बन विशेश रुपले मोक्ष प्रार्थ करने प्रयाश्म लाग भगवान शिव ले तिमरो कल्नियाड गर्न होने छ सिव जी को दिव्य आरदना गर वन्ने उपदेश दिदे भगवान विश्ण जी त्याँ बट अंतर ध्यान हुनु भयो भन्ने सम्मन को कथा हमिले आज यानि रचार्चागरों भली माकी कथाहरू शर्चागरने छों सबेले बोलीको कथाम उपश्टी दूना अगरह गर्दै आउनोस अरती पुस्पान जली मलागों